नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बहुत बड़ी खुशखबरी स्वास्थ्य विभाग में तेईस सौ बयासी पदों पर आवेदन जल्द, विभाग की तरफ से सारी तैयारियां पूरी। वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, स्किप एकदम ना करिएगा। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। स्वास्थ्य विभाग में किन पदों पर भर्ती के लिए रास्ता साफ हो गया है, आवेदन जल्द ही आप लोग को देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं तेईस सौ बयासी पदों पर जल्द होगी डॉक्टरों की भर्ती। लखनऊ से खबर है, यूपी के सरकारी अस्पताल में डॉक्टरों की कमी को दूर करने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। संविदा पुनर्नियुक्ति और नियमित डॉक्टरों की भर्ती की जा रही है। डॉक्टरों को विशेष प्रशिक्षण दिलाया जा रहा है। विशेषज्ञ डॉक्टरों की कमी को पूरा किया जा रहा है। तेईस सौ बयासी पदों पर विशेषज्ञ डॉक्टरों की भर्ती के लिए लोक सेवा आयोग में प्रस्ताव भेजा गया है। प्रक्रिया पूरी होते ही जल्द डॉक्टरों की भर्ती की जाएगी, यह कहना है उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक का। उन्होंने कहा कि पुरानी सरकारें डॉक्टरों की भर्ती को लेकर गंभीर नहीं थी, इसकी वजह से अस्पतालों में लगातार डॉक्टरों की कमी हो रही है। डॉक्टरों के रिटायर होने के से संकट और गहरा गया है। अस्पतालों की दशा सुधारने की दिशा में लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। तो दोस्तों ठीक है, ब्रजेश पाठक सर जी डॉक्टर की भर्ती कर रहे हैं, वहीं पर अगर फार्मासिस्ट की भर्ती कर दी जाए तो कितना अच्छा रहेगा, क्योंकि जहां पर ANM, GNM centre, dot centre, CSC, PSC जो भी है दोस्तों, अगर फार्मासिस्ट की नियुक्ति कर दी जाती है तो एक फार्मासिस्ट जो है एक डॉक्टर से भी अच्छा अधिक काम करेगा, क्योंकि वह फार्मासिस्ट का रोल जो होता है दोस्तों, पीपी, पीपीटी 2015 के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो उसमें बहुत कुछ दिया गया है। अभी उत्तर प्रदेश में लागू नहीं हुआ है, बिहार, हरियाणा और तेलंगाना ऐसे अन्य राज्यों में दोस्तों लागू हो गया है पीपीटी 2015 का जो है जो राजपत्र आया था। तो दोस्तों एक फार्मासिस्ट भी जो है डॉट सेंटर को अच्छे से चला सकता है अगर वहाँ पर डॉक्टर नहीं है। जब आपके पास डॉक्टरों की कमी है तो फार्मासिस्ट की भर्ती ज़रूर करें, क्योंकि फार्मासिस्ट को भी दोस्तों फार्माकोलॉजी पढ़ाई जाती है। साथ साथ में एएनएम की भी भर्ती हो रही है, स्टाफ नर्स की भी भर्ती हो रही है। तो इसी साथ में अगर फार्मासिस्ट की भी भर्ती अगर कर दिया जाए तो एक डॉट सेंटर जो आयुष्मान सेंटर बने हुए हैं दोस्तों, वहाँ पर भी जो है नियमित फार्मासिस्ट अगर रहते हैं तो वहाँ पे भी डॉक्टर की कमी नहीं होगी और अच्छा ट्रीटमेंट मिलेगा। तो ब्रजेश पाठक सर जी को यह भी संज्ञान में लेना चाहिए कि फार्मासिस्ट का क्या का, काम है, वह भी एक जो है डॉक्टर की तरह जो है प्रैक्टिस कर सकता है। तो दोस्तों जब पीपीटी 2015 लागू हो जाएगा तो एक डॉक्टर की तरह फार्मासिस्ट भी प्रैक्टिस कर सकता है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर दोस्तों नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और यह मुहिम आगे बढ़ाने के लिए फार्मासिस्ट की भर्ती के लिए ज़रूर प्रयासरत रहिए दोस्तों, क्योंकि फार्मासिस्ट की भर्ती 2002 के बाद अभी तक नहीं हो पाई है। लगभग 21 साल होने जा रहे हैं, 21 साल बीतने जा रहा है, अभी तक फार्मासिस्ट की भर्ती नहीं हुई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।